Hi guys, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सब? तो ये वाला लुक देख के आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज मैं क्रिएट करने वाली हूँ Navratri Special Look गरबा के लिए। तो ये वाला जो लुक है ये बहुत ही सिंपल है और आप लोग इजीली इसे क्रिएट कर सकते हैं। और मैंने जो भी प्रोडक्ट यूज़ किए ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे मैंने ये वाला लुक क्रिएट किया। और उससे पहले अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ फ्रेंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बाजू में जो बेल नोटिफिकेशन है ना उसे प्लीज़ क्लिक कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों के पास जाके पहुँचे। तो let's start the video.
So guys, makeup करने से पहले अपने फेस को प्रिपेयर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए मैं पहले अपनी हेयर को टाई कर रही हूँ ताकि ये Makeup में ना आए। और उसके साथ मैं पहले लगा रही हूँ टोनर, गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर। और उसके बाद मैं अभी यूज़ करूँगी मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो मैं यहाँ पे बायोटिक का सीरम यूज़ कर रही हूँ मेरे फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। आप चाहे तो कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद मैं पहले करने वाली हूँ अपना आई Makeup ताकि मेरा जो फेस है वो ख़राब ना हो। तो पहले मैं लगाने वाली हूँ कॉन्सीलर अपने आईलिड पे। वेट एंड वाइल्ड का कॉन्सीलर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ और उसे अपने आईलिड पे लगा ले रही हूँ। एंड then एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैं इसे ब्लेंड कर ले रही हूँ। आप चाहे तो ब्रश की मदद से भी कर सकते हो। और इस वाले पैलेट से मैं लगाने वाली हूँ ग्रीन कलर क्योंकि जो मेरे ड्रेस के साथ मैचिंग हो। तो पहले मैं आउटर यानी कि मेरा जो कॉन्टूर है आइज़ का उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ dark brown colour. And then मैं आईलिड पे यूज़ कर रही हूँ लाइट ग्रीन पूरे आईलिड को कोट करने के लिए अच्छे से। और उसके बाद मैं आउटर कॉर्नर पे लगा रही हूँ डार्क Sea green कलर ताकि मेरे ड्रेस के साथ मैच हो जाए और जो आईज़ है वो अच्छे से डिफाइन दिखे। और उसके साथ मैं मिडल में देने वाली हूँ थोड़ा सा ग्लिटर और इसके वजह से ही मैं पहले आई Makeup कर रही हूँ क्योंकि ग्लिटर नीचे गिरेगा और उसके जो मेरा फेस का Makeup है वो ख़राब भी कर सकता है। अब मैं लगा ले रही हूँ ग्लिटर और अपनी इनर कॉर्नर पे मैं यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर ताकि मेरा जो आईज़ है वो थोड़ा सा बड़ा दिखे। और उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ आईलाइनर, मेबलिन का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। अब क्या होता है नीचे में जो भी मेरा जो ग्लिटर है वो गिर जाता है, तो उसे हटाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ सेलो टेप। ये बहुत ही अच्छा ट्रिक है, इससे जो भी ग्लिटर है वो आसानी से हट जाता है। यानी कि आप अगर कोई वेट वाइप्स भी यूज़ करें तब भी उससे उतने अच्छे से नहीं हटता है, लेकिन इससे जो चिपक जाता है और आराम से हट भी जाता है। उसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ अपने लैशेस पे एंड then मैं फॉल्स आई लैशेस लगा रही हूँ। आप चाहे तो फॉल्स आई लैशेस स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ मस्कारा से भी अपने लैशेस को डिफाइन कर सकते हैं। तो ये हो गया मेरा आई Makeup कंप्लीट। और उसके बाद मैं एन वाई बे का फिक्सर कम प्राइमर को अपने फेस पे लगा रही हूँ। और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन। मैं यहाँ पे मेबलिन फिट मी फाउंडेशन के साथ लैक्मे पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र मिक्स करके यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा जो फाउंडेशन है वो केकी ना हो और अच्छे से मेरे फेस पे बैठ जाए। और हाँ, अपने नेक पे लगाना बिल्कुल भी मत भूलें, नहीं तो जो फेस का कलर है और नेक का कलर बहुत ही डिफरेंट लगेगा।
और वो अच्छे से मैच नहीं करेगा आपके फेस पे। और एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से अच्छे से अपने पूरे फाउंडेशन को ब्लेंड कर लीजिए ताकि ये अच्छे से इवनली ब्लेंड हो, जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो ऑटोमेटिकली इसमें सोक हो जाए। उसके बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ कॉन्सीलर वेट एंड वाइल्ड का ही। तो उसके मैं अंडर आइज़ पे कॉन्सील करूँगी, अपने नोज़ पे कॉन्सील करूँगी और जहाँ जहाँ पे मेरे थोड़े बहुत डार्क स्पॉट है मैं वहाँ पे दूँगी और अपने माउथ एरिया के साइड में मैं लगा रही हूँ और चिन बोन में ताकि मैं डिफ़ाइन कर सकूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड कर रही हूँ। आप चाहे तो ब्रश की मदद से भी ब्लेंड कर सकते हैं, जो आपके लिए कंफर्टेबल हो। तो ये मेरा हो गया कंसीलर लगाना। और इसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को ठीक कर रही हूँ। तो आईब्रोज़ के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का आईब्रो पैलेट और मैं अपने आईब्रो को शेप दे दे रही हूँ। उसके बाद मैं कॉन्टूरिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ ये वाला कॉम्पैक्ट। तो इससे मैं अपने फेस को कॉन्टूर कर रही हूँ। पाउडर कॉन्टूर है ये। आप चाहे तो क्रीम कॉन्टूर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे हल्का कॉन्टूरिंग करना था तो इसलिए मैं पाउडर कॉन्टूर यूज़ कर रही हूँ। और स्पेशली नोज़ पे कॉन्टूर करना तो मैं कभी नहीं भूलती हूँ क्योंकि वही मेरे नोज़ को डिफ़ाइन करते हैं। और इसके बाद मैं लूज़ पाउडर की मदद से अपने पोर्शन को अंडर आइज़ को हल्का सा हाईलाइट कर रही हूँ और अपना अंडर आइज़ केकी ना हो इसलिए मैं एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ही लूज़ पाउडर को अप्लाई कर रही हूँ। और सारे पाउडर प्रोडक्ट को फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पे फिक्सर यूज़ कर रही हूँ ताकि ये सारे पाउडर प्रोडक्ट अच्छे से बैठ जाए। और उसके बाद मैं स्विस ब्यूटी का यहाँ पे ब्लश लगा रही हूँ अपने चिक पे, जो लगाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, और अपने नोज़ पे। और उसके बाद हाइलाइटर अपने जहाँ पे अपर एरिया यानी कि क्यूपिड बोन पे, चिन पे, नोज़ पे और हल्का सा फोरहेड पे मैं अपना जो हाइलाइटर है उसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। और ये वाला जो लुक है ये ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अब मुझे लगाना है एट लास्ट लिपस्टिक। तो लिपस्टिक के लिए मैं लगाने वाली हूँ लिप लाइनर पहले, ताकि लिप अच्छे से डिफाइन हो। और उसके बाद मैं यहाँ पे लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। आप अगर आई Makeup ज़्यादा बोल्ड कर रहे हैं तो आपको लिपस्टिक थोड़ा सा लाइट रखना है, तब जाके आपका फेस जो वो अच्छे से क्लियरली अच्छा लगेगा। दोनों डार्क हो जाएगा तो ये दिखने में उतना अच्छा नहीं लगता। उसके बाद ट्रेडिशनली मैं सारे बिंदी क्रिएट कर ली कर ली हूँ अपने जो आईलाइनर से है। उसके बाद Oxidised jewellery मैं यहाँ पे पहन ले रही हूँ, लेकिन मेरे पास मांग टीका नहीं था इसके मैचिंग का, तो मैंने एक इयरिंग ले लिया और उसे मैं एक काला धागा के साथ बांध ले रही हूँ और उसे मैं अच्छे से क्लिप की मदद से सिक्योर कर ले रही हूँ। तो ये वाला छोटा सा एक हैक है जो बहुत काम में आता है अगर मांग टीका नहीं होता है और इयरिंग को मांग टीका बनाना पड़ता है तो। और उसके बाद मैं अपने हेयर को साइड पार्टीशन कर रही हूँ और ये फाइनली है मेरा लुक।
सो गाइस, अगर ये वाला लुक अच्छा लगा हो तो क्या करना है, मेरे वीडियो को लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और जो बाजू में बेल नोटिफिकेशन है ना उसे ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों के पास जाके पहुँचे। और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लग रही हूँ मैं ये वाला लुक क्रिएट करके, और इसके साथ ही आप लोगों को कैसा लगा ये वाला लुक और आप में से कौन-कौन ये वाला लुक ट्राई करने वाले हैं ज़रूर मुझे बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, till then take care, bye bye.